हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। NAUHATTA TECH में आपका स्वागत है। देखिए आज हम लोग देखने वाले हैं world map 2024, जो कि खान सर का ये न्यू बैच का न्यू पीडीएफ है। इसमें हम लोग आज पढ़ने वाले हैं Border Line यानी सीमा रेखा। आज का टॉपिक नंबर 17 है। अगर आप लोग 1 से 16 तक नहीं देखे हैं वीडियो को तो कृपया चैनल के प्लेलिस्ट में प्लेलिस्ट बना दिया गया है, आप लोग वहां से जाकर टोटल वीडियो को रीड कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग आज का टॉपिक Border Line को पढ़ते हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यू आए हैं तो कृपया चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिएगा। तो चलिए हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। चलिए अब हम लोग यहाँ से देखते हैं सीमा रेखा। देखिए इसमें पहला क्वेश्चन कह रहा है कि 38वीं समानांतर रेखा किन दो देशों के बीच है। इसमें हो जाएगा उत्तरी कोरिया एवं दक्षिणी कोरिया के बीच हो जाएगा 38वीं समानांतर रेखा। अगला कह रहा है कि 17वीं समानांतर रेखा किसके किसके बीच हो जाएगा, तो उत्तरी वियतनाम एवं दक्षिणी वियतनाम हो जाएगा। 17वीं समानांतर रेखा उत्तरी वियतनाम एवं दक्षिणी वियतनाम के बीच हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 3 नंबर में कि एलओसी भारत पाकिस्तान किसके बीच हो जाएगा, भारत और पाकिस्तान के बीच। एलओसी रेखा किसके बीच, भारत एवं पाकिस्तान के बीच। एलओसी का फुल फॉर्म क्या होता है, लाइन ऑफ कंट्रोल। आज जो पाकिस्तान ने कब्जा किया है अवैध तरीका से कश्मीर को, तो इसका हो जाएगा क्या, पीओके, जो उसका बोला जाता है क्या, पीओके। पीओके मतलब पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, जो कि ये पूर्ण रूप से पाकिस्तान के कब्जे में है, 30% भूमि है। ठीक, अगला है कि एलएसी, एलएसी क्या है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, ये भारत एवं चीन के बीच है। ठीक, और जो चीन ने कब्जा किया है उसको बोला जाता है क्या, अक्साई चीन। ठीक है, और इसने 10% भूमि को अवैध तरीका से कब्जा कर लिया है, दोनों मिलाकर 40% भूमि को कब्जा किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है करियाल रेड क्लिफ, रेड क्लिफ रेखा किन किन देशों के बीच हो जाएगा, तो भारत और पाकिस्तान के बीच हो जाएगा। और किसने निर्धारित किया था, तो रेड क्लिफ ने ही निर्धारित किया था। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि डुरंड रेखा, डुरंड रेखा देखिए भारत और अफगानिस्तान था पहले, लेकिन अब क्या हो गया है, तो पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान के बीच हो जाएगा डुरंड रेखा, जो लद्दाख से 106 किलोमीटर की सीमा भारत के साथ लगती थी अफगानिस्तान के बीच, तो वो अब क्या है, खत्म हो गया, क्योंकि पाकिस्तान ने अवैध तरीका से कब्जा कर लिया है 30% भूमि को, तो इसलिए अब डुरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच ही लगता है सीमा। अगला है मैकमोहन रेखा, ये क्या है, तो ये भारत और चीन के बीच है रेखा मैकमोहन रेखा। कहाँ में लगता है, तो अरुणाचल प्रदेश में लगता है।
अगला क्वेश्चन है कि चौबीसवीं चौबीस डिग्री समानांतर रेखा, चौबीस डिग्री अक्षांश एवं समानांतर रेखा ये भारत और पाकिस्तान के बीच हो जाएगा। ठीक है, ये कहाँ पे हो जाएगा? गुजरात में। गुजरात के आप ये वाला क्षेत्र देख रहे होंगे तो यहीं पे हो जाएगा चौबीस डिग्री हम लोग का। तो ये क्या है, भारत की तरफ से मान्य नहीं है, ये अवैध है। इस पर पाकिस्तान बोलता है कि चौबीस डिग्री रेखा है, लेकिन भारत इसका मान्य नहीं करता है। अगला है कि zero line, zero line Bharat और बांग्लादेश के बीच हो जाएगा, कौन सा? जीरो लाइन रेखा हो जाएगा। अगला है कि मैकमोहन रेखा, मैक सॉरी मेनरहीम रेखा, ये किसके बीच हो जाएगा? रूस एवं फिनलैंड के बीच हो जाएगा। और कौन सा? मेनरहीम रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हिंडनबर्ग तथा ओडरनिस ये रेखा किन के किन देशों के बीच हो जाएगा? पोलैंड एवं जर्मनी के बीच हो जाएगा। अगला है बारह नंबर कह रहा है कि मैगिनोट तथा सिगफ्राइड रेखा किन दो देशों के बीच हो जाएगा? जर्मनी एवं फ्रांस के बीच हो जाएगा। नेक्स्ट है अल्पाइन लाइन, अल्पाइन लाइन ये किसके बीच हो जाएगा? फ्रांस एवं इटली के बीच हो जाएगा। नेक्स्ट है उनचासवीं समानांतर रेखा अक्षांश रेखा किसके बीच हो जाएगा? उनचासवीं बोलेगा तो यूएसए एवं कनाडा के बीच हो जाएगा ये रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 141 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा ये किसके बीच हो जाएगा? कनाडा एवं यूएसए के बीच। यूएसए कौन सा भाग? अलास्का, जो कि रूस ने यूएसए को बेच दिया है। देखिए आप लोग के ये आज का टॉपिक था सीमा रेखा, ये समाप्त हुआ। आप लोग बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक इतना ही। जय हिंद।